आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में क्या जा, कहा जा रहा है कि हमारे पास एक choke coil है जो कि एसी सोर्स से क्या किया गया है, कनेक्ट किया गया है। अब बोला जा रहा है सम कुछ पावर इसमें क्या हो रहा है, डिसिपेट हो रहा है इस coil में। अब का अब क्या कहा जा रहा है कि एक capacitor है जो कि इसे सीरीज में कनेक्ट कर देते हैं विथ coil, और सोर्स हमारा क्या है, सेम सोर्स रहने देते हैं। तो अब जो पावर डिसिपेट हो रहा है सर्किट में वो भी अभी भी क्या है, सेम है, यानी चेंजेज नहीं हो रहा है। तो हम लोग उससे कह रहा है कि जो रेशियो ऑफ inductive reactance होगा coil का, एंड ये क्या होगा, inductive reactance, यहाँ पे देखिएगा एक्सएल यानी बोल रहा है ये, और ये capacitive reactance यानी एक्सी ऑफ capacitor, वो क्या होगा, वन बाई एक्स होगा, ठीक है। और तो हम लोग का एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा हमारा, देखिए सॉल्यूशन सबसे पहले हम लोग फर्स्ट केस में चलते हैं, choke coil कर रहा है तो ये क्या होता है, आर और एल का कॉम्बिनेशन होता है, तो ये हमारा आर हो गया और ये एल हो गई, ठीक है। और इसी के अराउंड हमारा एक क्या है, एक सोर्स लगा हुआ है, एसी सोर्स, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग ये आर हो गई, ये एल हो गई, तो इसमें अगर हम लोग करंट आई मानते हैं तो ये हमारा आई होगा क्या, ये पहले बताइए। तो हमारा जो आई होगा यहाँ पे वो क्या हो जाएगा, V divided by R square plus XL का स्क्वायर का होल रूट अंडर, ओके। यानी हम लोग कह सकते हैं इसे वी वाई जेड बोल देते हैं। अब चलिए नेक्स्ट केस में, हमारा नेक्स्ट केस में क्या बोल रहा है कि हमारा जो ये एक capacitor है जो कि एक सीरीज में कनेक्ट कर दिया गया है इस coil के साथ, मतलब ये रेसिस्टेंस थी और ये इंडक्टेंस थी, ये हमारी coil हो गई, इसके साथ एक capacitor ऐड कर दिए हैं, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वी हो गई, ओके। और ये हमारा क्या हो गई, वी, ये हम लोगों ने दिया हुआ, ये आर एल और ये सी हो गई। तो हम लोग उसे क्या कर रहा है, जो पावर डिसिपेट हो रहा है इसमें वो हमारा क्या है, देखिए इसमें अगर पावर डिसिपेट जनरली किस चीज़ में होता है ये हमको बताइए। ये हमारा आर में ही होती है ना, ये एल और आर एक सी में, एल और सी में जो पावर डिसिपेशन होती है हमारा वो क्या होता है, जीरो होता है। तो सिंपली जो हमारा पावर डिसिपेशन होगा वो किसके थ्रू होगा, आर के थ्रू, ठीक है। तो अगर हम लोग पावर डिसिपेशन का बात करें, यहाँ पे अगर हम लोग पावर डिसिपेशन करते हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारा आई स्क्वायर, इसको हम लोग आई वन मान लेते हैं, ठीक है। तो ये आई वन स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा, आर हो जाएगी, पावर डिसिपेशन यहाँ पे पावर लॉस। और इस सर्किट का अगर बात करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा इसे में करंट हम लोग आई टू मान लेते हैं, तो इसमें पावर डिसिपेशन कितना हो जाएगा? तो इसमें जो हमारा पावर डिसिपेशन हो जाएगा पी लॉस वो कितनी हो जाएगी? हमारा आई टू स्क्वायर हो जाएगी इंटू आर क्योंकि यहाँ भी हमारा एल और सी के कारण पावर कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि एवरेज पावर जो लॉस होता है एल और सी में, वो क्या होता है? ज़ीरो होता है। और वही हम लोगों से कह रहा है कि इन दोनों सर्किट में जो पावर का लॉस होता है, वो क्या है? कांस्टेंट है। ये भी सेम है और ये भी सेम है दोनों एक दूसरे को। तो यहाँ से हम लोग क्या देख रहे हैं? सो एज पी लॉस हमारा क्या है? कांस्टेंट है। तो हम लोग कह सकते हैं आर तो हमारा कांस्टेंट है ही तो हम लोग कह सकते हैं जो आई होगा हमारा, वो क्या होगा? वो भी कांस्टेंट होगा। क्यों? क्योंकि ये क्या होता है? आई स्क्वायर इंटू आर होता है। ये हमारा कांस्टेंट है तो ये ऑब्वियस सी बात है कि आई भी हमारी कांस्टेंट होगी। और आई हमारी कांस्टेंट क्या होगी? आई जो होती है हमारी वी वाई कितना होता है? जेड होता है। ठीक है? तो ये हमारी जो करंट है, वो वी वाई जेड होती है, इसका मतलब क्या है? वी तो हमारा कांस्टेंट है क्योंकि दोनों सोर्स में कहा क्या गया है हमारा कि वी कांस्टेंट होगा। तो इसका मतलब क्या है कि हमारा कह सकते हैं जेड भी हमारा क्या होगा? कांस्टेंट होगा। तो यही हमें यहाँ पे करनी है, ठीक है? यहाँ से हम लोगों ने क्या देख रहा है कि जो जेड है हमारा वो क्या है? ये है। और इस केस में हमारा जेड क्या है? इस केस में इसे हम लोग जेड टू मान लेते हैं और इसे क्या मान लेते हैं? जेड वन मान लेते हैं, ठीक है? तो यहाँ जो जेड टू है हमारा वो कितना है? आर स्क्वायर प्लस ये कितना हो जाएगा? XL square minus X C square, okay? ये है हमारा XL minus XL XL minus XC का होल स्क्वायर ये होगी, ठीक है? तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इसे? एक्सएल माइनस एक्सी का होल स्क्वायर का रूट अंडर। यहाँ से हम लोग को जेड टू मिल गया। और यहाँ से हम लोग क्या देख रहे हैं? जो हमारा जेड है वो क्या है? कांस्टेंट है। तो यहाँ हम लोग कांस्टेंट कर देते हैं जेड, तो क्या हो जाएगा? Z one equals to Z two. Okay, तो ये हमारा क्या था? Root under R square plus XL square equals to, ये क्या है? Root under R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। ओके, तो अब देखिए हम लोग यहाँ से क्या करते हैं कि ये जो रूट है दोनों स्क्वायर करेंगे दोनों तरफ, तो ये क्या होगा? रूट हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा दोनों तरफ, ये आर स्क्वायर भी कैंसिल आउट हो जाएगी दोनों तरफ, तो हमारा क्या बच जाएगा? ये ये हमारा दोनों तरफ रूट अंडर अब लेंगे तो हमारा जो रूट अंडर के बाहर निकलेगा वो क्या हो जाएगा? एक्स एल इक्वल्स टू ये हमारा कितना निकलेगा? Mod of X L minus X C, ठीक है? ये भी हम लोग मॉड ही कर सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो ये हो गई हमारी। तो हम लोग यहाँ से अब क्या देख रहे हैं कि जो हमारा ये एक्स एल है ये क्या हो जाएगा? एक तो हमारा ये प्लस माइनस हो जाएगी XL minus X C, okay. तो यहाँ से हम लोग क्या देख रहे हैं, एक केस अगर फर्स्ट केस पॉजिटिव का केस लेके चलते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा? अगर पॉजिटिव केस लेते हैं तो In case of in positive case positive लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा? XL equals to XL minus XC तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा? ये एक्सएल तो एक्सएल कट जाएगा तो हमारा जो एक्सी होगा वो ज़ीरो हो जाएगा। और एक्सी हमारा क्या होता है? वन बाई ओमेगा सी यानी हम लोग कह सकते हैं ये कब पॉसिबल जब ओमेगा हमारा इन्फिनिटी होगा। ओके तो जो कि ये पॉसिबल है नहीं, इसलिए ये हमारा केस रॉन्ग है। अब सेकेंड केस लेके चलते हैं इन नेगेटिव में, नेगेटिव साइन में। तो हमारा क्या हो जाएगा? XL equals to minus XL plus X C ठीक है तो यहाँ से हम लोग को क्या निकल गया? Two XL equals to X C अब हम लोग को रेशियो किसका किसका बोला था? एक्सएल यानी inductive reactance का coil का और capacitive reactance यानी एक्सी इन दोनों का रेशियो हम लोगों से पूछा जा गया था। तो ये कितना हो जाएगा? वन बाई टू और ये हमें दिया हुआ कितना है? ये कह रहा है वन बाई एक्स दिया हुआ है। तो हम लोग का जो एक्स का वैल्यू हो गया वो कितना हो गया कंपेयर करने पे? टू ठीक है? तो हम लोग कर सकते हैं एक्स इक्वल्स टू कितना है? टू है हमारा। सो ऑप्शन जो हमारा ऑप्शन तो इसमें दिया हुआ है नहीं सो हमारा आंसर कितना हो गया? X equals to two okay.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।